हो रही थी दीपम सेक्रेटरी तुहिनकांत पांडे से खास बातचीत की हमारे मैनेजिंग एडिटर निकुंज डालमिया ने। उन्होंने ये कहा कि एक बहुत ही चैलेंजिंग एनवायरनमेंट में चूंकि LIC का आईपीओ आया था, इतना बड़ा हिस्ट्री का सबसे बड़ा आईपीओ था, तो अपनी कामयाबी ही मान रहे हैं वो, क्योंकि कहीं ना कहीं रशिया यूक्रेन युद्ध का साया था, ग्लोबल अस्थिरताएं थी। LIC अब है सात सौ रुपए के भाव के आसपास। आपको लगता है कि जो आईपीओ वाले जो निवेशक हैं अभी उनको समय देना चाहिए, वो भाव आ सकते हैं, और अगर आ सकते हैं तो कितना समय देना चाहिए?
देखिए, थोड़ा देखना पड़ेगा कि कंपनी की वर्किंग कैसी आती है। हालांकि मैनेजमेंट काफी कॉन्फिडेंस दिखा रही है कि जो उनका बाजार में जो बिजनेस है वो और बढ़ने वाला है, वो नए प्रोडक्ट्स की तरफ भी फोकस कर रहे हैं और नए प्रोडक्ट लेके आ रहे हैं। तो मुझे लगता है एक बेनिफिट ऑफ डाउट देना चाहिए। यहाँ इन इन स्तरों पे बेचने की सलाह बिल्कुल नहीं है होगी मेरी, क्योंकि थोड़ा इंश्योरेंस कंपनी में हम बाइंग का माहौल भी देख रहे हैं कि थोड़ा वैल्यू ट्रैप, वैल्यू यहाँ पर दिख रहा है लोगों को, तो जो पैसा शिफ्ट हो रहा है वैल्यू की तरफ, तो उस वजह से भी अगर कुछ फंड्स का भी मूड बनता है तो एकदम हम देखेंगे कि सडनली काफी अच्छी बाइंग हो सकती है। तो मेरी सलाह रहेगी आप LIC में भी बने रहें।
ठीक है, LIC को लेकर ये भी, लेकिन हम देख रहे हैं कि इनके पास दो प्लेटफॉर्म स्टॉक्स भी हैं, आईएक्स और सीडीएसएल। वैसे प्लेटफॉर्म स्टॉक्स की स्थिति थोड़ी सी खराब है। आज हम देख रहे हैं कि एमसीएक्स में करीब पाँच छह परसेंट के आसपास की गिरावट है, लेकिन एमसीएक्स की गिरावट के पीछे क्या वजह है वो आगे हम थोड़ी देर में आपके लिए बताएंगे, समझेंगे कि आखिर क्या दिक्कतें हैं। लेकिन आईएक्स और सीडीएसएल इनके जरा चार्ट्स देखिए मंदार, नुकसान हो रहा है इनको दोनों ही शेयरों में। क्या कोई उम्मीद है कि ये शेयर आगे चलकर अच्छी रफ्तार दिखाएंगे?
अभिषेक जी, आईएक्स की बात करें तो आईएक्स तो सपोर्ट पे फिलहाल ट्रेड कर रहा है, तो शॉर्ट टर्म व्यू अगर हो तो हाँ ये डिसअपॉइंटिंग है कि प्राइस में ज्यादा कुछ मूवमेंट नहीं देखने को मिल रही है, लेकिन अगर लॉन्ग टर्म व्यू है तो मुझे लगता है कि जिस तरीके से सपोर्ट को रिस्पेक्ट कर रहा है स्टॉक, तो हमें एक दो से दो से तीन साल का अगर व्यू रखते हैं तो इस स्टॉक में अच्छी खासी अब बाउंस बैक भी इसमें देखने को मिलेगा। लेवल जो आईएक्स में वॉच करनी है वो है 130 की, 130 का ये लेवल है और ये एक इंपॉर्टेंट लेवल है। इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि 2021 में अगर देखो आप तो जब इस स्टॉक में एक अपमूव स्टार्ट हुई थी तब पहले तो ये लेवल ने रेजिस्टेंस का काम किया था और उसके बाद जब ये गिरा तो गिरने के बाद यही सेम लेवल है कि जो सपोर्ट के तौर पे रिस्पेक्ट हो रही है। तो 130 बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है आईएक्स के केस में, तो ये लेवल वॉच करना चाहिए। जब तक इसके ऊपर बना है तब तक पोजीशन होल्ड कीजिए। फिलहाल रेंज बाउंड है, ऊपर में रेजिस्टेंस जो है इसमें वो वन फिफ्टी, वन फिफ्टी फाइव के लेवल्स पे है, तो ये ब्रेक होने के बाद ऊपर के टारगेट्स भी एक्टिवेट होंगे, लेकिन फिलहाल एक बेस बनाने की कोशिश कर रहा है तो यहाँ पे होल्ड कीजिए। 125 का आपका स्टॉप लॉस होगा आईएक्स के, के, के केस में। और सीडीएसएल अगर आज देखो तो सीडीएसएल जैसे आपने कहा एमसीएक्स में गिरावट है और उसी का उल्टा हो रहा है सीडीएसएल के केस में। सीडीएसएल में 2% का एक अपमूव देखने को मिल रहा है, वॉल्यूम्स भी बहुत बढ़िया ट्रेड कर रहा है, प्लस सीडीएसएल सपोर्ट भी, भी है, यानी थाउजेंड और थाउजेंड एटी का इस स्टॉक में सपोर्ट है अच्छा।
फिलहाल वीकनेस है, नो डाउट अबाउट it ये सारे स्टॉक्स में, लेकिन सपोर्ट जब तक रिस्पेक्ट होते तब तक पोजीशन होल्ड कीजिए। इसमें जो स्टॉप लॉस है वो थाउजेंड रुपीज के आसपास इसमें स्टॉप लॉस रहेगा सीडीएसएल के केस में। और इसमें अगर तीन महीने का व्यू देखते हैं तो मुझे लगता है कि 1240 से लेकर 1260 तक का एक अपसाइड इसमें बनना चाहिए, तो वहां पे हम रिव्यू जरूर कर सकते हैं।
ये सीडीएसएल में 1240 से 1260 तक की मूव दिख सकती है, दो परसेंट ऊपर है ये।